Hello Friends, मैं Gayatri how to make आप सभी का स्वागत karti hun और आज आपसे शेयर कर रही हूँ ये farali chaat की रेसिपी जो खाने में बहुत टेस्टी लगती है और फरियाल के लिए बहुत ही अच्छी है, फटाफट बनके तैयार हो जाती है। तो आपसे रिक्वेस्ट है रेसिपी को full watch करिएगा। मेरी ये रेसिपी आप लोग को अच्छी लगती हो तो प्लीज़ ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो यहाँ पर लेना है दो बड़े साइज़ के आलू जिन्हें मैंने पीसेस में, चौकोर पीसेस में काट के रख रखा है। यहाँ पर हाफ टी स्पून पीनट लेना है, ये रोस्टेड पीनट है। हाफ बाउल मैंने यहाँ पर लिया है मोटाला साबूदाना, हाफ टी स्पून राई लेना है, हाफ टी स्पून मैंने यहाँ सौंफ लिया है, हाफ टी स्पून जीरा लिया है कच्चा वाला। यहाँ पर ग्रीन चिली लिया है दस बारह। इसी के साथ यहाँ पर मैंने लिया है काली मिर्ची पाउडर हाफ टी स्पून, जीरा पाउडर सीखा हुआ हाफ टी स्पून, सेंधा नमक यानी फरियाली नमक लेना है टेस्ट के अकॉर्डिंग, और लेना है थोड़ा सा धनिया पत्ती। इन सभी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है तेल, तो ये कोई सा भी आप रिफाइंड ऑयल ले सकते हो। तो यहाँ पर मैंने तेल लिया है। सबसे पहले मैंने गैस के ऊपर रख दी है कढ़ाई, उसमें डाल देती हूँ ऑयल। तो यहाँ पर एक बड़े चम्मच के आसपास ऑयल डालना है और इसमें डालेंगे हम ये जो साबूदाना होता है मोटा वाला, इसको हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर तेल को गर्म हो जाने देंगे, ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो साबूदाना अच्छे से नहीं फूलेंगे। और मीडियम फ्लेम पे आपको इसको लगातार चलाते हुए अच्छे से फ्राई करना है ताकि ये फूल के डबल तिबल हो जाए। तो देखिए इसको फूलने में थोड़ा टाइम लगता है, एकदम जल्दबाजी में करके आप इसको निकाल लोगे तो कच्चे रह जाएंगे। तो इसको मैं थोड़ा ढक के फ्राई कर रही हूँ क्योंकि ये फूटते हैं और फिर तेल उछटता है, इसलिए इसको ढक के फ्राई करिए। इस तरह से इसको फ्राई करना है। ये देखिए और काफ़ी सॉफ्ट फ्राई हुए हैं, मतलब अच्छे से फूल गए हैं ये। तो इन सबको निकाल लेती हूँ मैं और इनको निकालने के बाद जो तेल बचा है उसमें डाल रही हूँ मैं राई, जीरा और सौंफ, क्योंकि तेल गर्म था इसीलिए मैंने डाल दिया है। इसी के साथ इसमें डालूंगी मैं यहाँ पर चॉप करे हुए आलू। तो यहाँ पर चौकोर पीसेस में मैंने आलू को चॉप कर रखा है। सभी आलू को इसमें डालेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक। तो यहाँ पर मैं फराली नमक डालूंगी इसके अंदर। तो इन सबको इसी तरह से मिक्स करके लगातार चलाते हुए पकाना है। फ्लेम को मीडियम पे रखना है। अगर आप चाहो तो आलू को ढक के पका सकते हो, लेकिन ये पक जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। तो यहाँ पर मैं ग्रीन चिली डाल देती हूँ और इसी तरह से इसको खुले में पका रही हूँ और एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। और लाइट देखिए एकदम इसका लाइट गोल्डन कलर आ गया है और सॉफ्ट हो गए हैं। तो इसमें डाल देते हैं हम पीनट, क्योंकि हमने रोस्टेड पीनट लिए हैं इसलिए इसको मैंने बाद में डाला है आलू को पकने के बाद में। और इसको इस तरह से खुले में पकाएंगे हम। तो अब इसमें डाल देती हूँ मैं फ्राई करे हुए मोटे वाले साबूदाने और इनको डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के लिए आप इस तरह से इसको उछाल भी सकते हो, इससे भी बहुत अच्छे से मिक्स हो जाते हैं ये। मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे काली मिर्ची पाउडर और जीरा पाउडर जो हमने लेके रख रखा था हाफ हाफ टी स्पून। अगर नमक कम है तो आप नमक भी डाल सकते हो। गैस को मैंने बंद कर दिया है और बस ये आ, बंद गैस पे मैं इस तरह से इसको मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पर ये सभी कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है तो गैस को मैं कर देती हूँ ऑफ। और यहाँ पर मैंने सर्विंग प्लेट में ले लिया है इसे। ये खाने के लिए तैयार है बिल्कुल। और इसे आप थोड़ा सा धनिया पत्ती या फिर टमाटर और ककड़ी के साथ भी इसे ले सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से इसको रखा है, बहुत ही टेस्टी लगा था और हेल्दी भी है। तो आप लोग मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।